हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज मैं बताऊंगा भारतीय दंड संहिता की धारा 1860 की धारा 28 के बारे में। 28 में है कूटकरण यानी कि COUNTERFEIT, इसकी व्याख्या है जो व्यक्ति एक चीज़ को दूसरी चीज़ के सदृश यानी कि एक समान या बराबर इस आशय से करता है, वह उस सदृश से प्रवंचना करे यानी कि छल करे या संभाव जानते हुए कि तद द्वारा प्रवंचना की जाएगी, वह कूटकरण करता है, ये कहा जाता है। स्पष्टीकरण है, कूटकरण के लिए आवश्यक नहीं है कि नकल ठीक वैसे ही हो। जबकि कोई व्यक्ति एक, एक चीज़ को दूसरी चीज़ के सदृश कर दे यानी बराबर कर दे, एक जैसा कर दे, और सदृश ऐसा है कि वह तद्वारा किसी व्यक्ति को प्रवंचना हो सकती है यानी छल हो सकता है, उसके साथ धोखा हो सकता है, तो जब तक कि तत्प्रतिकूल साबित न किया जाए, ये अवधारणा की जाएगी कि जो व्यक्ति एक चीज़ को दूसरी चीज़ के इस प्रकार सदृश बनाता है, उसका आशय उस सदृश द्वारा प्रवचना करने का था यानी कि धोखा करने का था। ये वह ये संभाव जानता था कि तद्वारा प्रवचना की जाएगी यानी कि धोखा किया जाएगा, तो कूटकरण इसे कहते हैं। दोस्तों अगर आपको video पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।